Hello everyone, good morning to all. मेरा नाम है Vishal और मैं सभी का सभी का स्वागत करता हूँ मेरे अपने channel English expo with Vishal, और जहाँ पर हम डिस्कस करते हैं, एनालाइज करते हैं न्यूज़पेपर का, साथ ही में देखते हैं कि ग्रामर और Vocabulary कैसे हमको सीखना है, तो इन सब की हम चर्चा डीप में करते हैं। और specially for beginners this session is very important. तो चलिए स्टार्ट करते हैं विदाउट विदाउट गेटिंग लेट, है ना। तो चलिए देखते हैं आज की न्यूज़ हमारी क्या होने वाली है। तो जो पहली न्यूज़ हमारी आज है वो जो ट्रेजेडी हुई है उत्तराखंड में उसी से जुड़ी हुई है। तो जिसमें क्या बोला गया है कि 171 still missing as death toll in Himalayan tragedy rises to 26। तो इसमें पहले मैं वर्ड्स बता देता हूँ क्या हैं। तो जो इसमें वर्ड इस्तेमाल किए गए डेथ टॉल, डेथ टॉल क्या होता है कि मरने वालों की संख्या। और जो पहले जो मेंशन किया गया कि 171 मतलब 171 लोग अभी भी मिसिंग हैं, गायब हैं। और डेथ टॉल जो है कि मरने वालों की संख्या कितनी होगी हिमालयन ट्रेजेडी में, राइजेस बढ़कर कितनी हुई 26 हो गई है। और rescue workers trying to reach 35 labourers believe to be trapped inside tunnel, है ना। और इसमें ये माना जा रहा है कि जो रेस्क्यू वर्कर्स हैं वो प्रयास कर रहे हैं, है ना। और 35 labourers believe to be trapped inside tunnel, जो तपोवन टनल हमारी है उसके अंदर फंसे हुए हैं कितने, 35 लोग जो लेबरर्स हैं वो फंसे हुए हैं। तो उसमें मलबा भर जाने की वजह से जो सिल्ट होती है वो भर गई है, है ना, जो डेब्रिस होता है वो भर जाने की वजह से प्रॉब्लम क्रिएट हुई है। और कुछ लोग जो एक्सपर्ट्स हैं उनका मानना है कि लैंडस्लाइड लाइकली ट्रिगर, है ना, तो जो लैंडस्लाइड की वजह से ही ट्रिगर हुआ है, घटित हुई है घटना, एक्सपर्ट्स का मानना है। तो चलिए देखते हैं हमारे नेक्स्ट न्यूज़ क्या होने वाली है। तो नेक्स्ट हमारी जो न्यूज़ है फार्मर से जुड़ी हुई है, जिसमें सर कल मोदी जी ने राज्यसभा में क्या बोला है कि centre still open to talks, है ना, कि केंद्र अभी भी, जो केंद्र सरकार है वो अभी भी मीन्स दर, उसके लिए दरवाज़ा उसने खोल करके रखा हुआ है, ओपन करने के लिए तैयार है, किससे, फार्मर के साथ, सेज मोदी, मोदी ने ऐसा बोला। और आप सभी को पता है कि जो न्यूज़पेपर की हेडलाइन होती है वो प्रेजेंट इंडेफिनिट में लिखी जाती है, बजाय वो आ, क्यों ना पास्ट में कोई घटना हो चुकी हो फिर भी हम इसको प्रेजेंट में लिखते हैं जस्ट फॉर फ्रेशनेस की हमको नया लगे इस वजह से। तो और साथ ही में उन्होंने और भी कई सारी चीज़ें मेंशन की। उन्होंने बोला कि MSP will continue to be in force, PM tells Rajya Sabha. और पीएम मोदी ने क्या ये भी बात अश्योर किया है, उन्होंने क्या लाइन क्या बोली, मैं सेम सेम रिपीट करता हूँ कि एमएसपी जो है मिनिमम सपोर्ट प्राइस, मूल्य जो है न्यूनतम समर्थित मूल्य जो पहले भी रहा था अभी भी है और आगे भी रहेगा, यही लाइन उन्होंने बोली थी राज्यसभा में। और ऐसा राज्यसभा में बोले जाने का मतलब होता है कि झूठ नहीं बोला जा रहा है। तो उन्होंने पीएम मोदी ने राज्यसभा को बताया। और साथ ही में कई सारे और भी चीज़ें उन्होंने जो फॉरेनर्स हैं, जो फॉर बाहर के लोग हैं जो क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं इंडिया को अपने फ़ायदे के लिए, जैसे रियाना हो गई है ना, तो ये रियाना वही हैं, रियाना पॉप सिंगर वही हैं जिन्होंने बोला था कि इंडिया बहुत गरीब देश है, तो उन्हीं के चलते है ना जो आ, मुकेश अंबानी शायद हैं, हाँ मुकेश मुकेश अंबानी, उन्होंने क्या किया था मुझे ये क्लियर नहीं है, मुकेश अंबानी ही है ना, हाँ नीता अंबानी के हस्बैंड जो हैं उन्होंने क्या किया था कि आ, उन्हें रिहाना को फिर जब उन्होंने बोला था गरीब हैं तो रिहाना को फिर उन्होंने डांस के लिए बुलाया था इंडिया में, है ना, तो इंडिया गरीब नहीं है, ये उन्होंने मतलब एक मजाक के सेंस में बोल रहा हूँ कि ऐसा लोग बोलते हैं, कहते हैं कि उनको बुलाया गया था, है ना, और उनसे डांस करवाया गया था, उन्होंने इंडिया को गरीब बोला था इसलिए। तो आ, साथ ही में क्या बोला गया कि PM coins two new term, PM ने दो नए टर्म्स को कॉइन किया है और वो दो नए टर्म्स क्या हैं मैं आपको बता देता हूँ, है ना, कि वो जो दो नए टर्म्स हैं उन्होंने बोला कि आंदोलनजीवी, आंदोलनजीवी उन लोगों के लिए बोला गया है जो प्रोफेशनल प्रोटेस्टर्स हैं, कहीं भी इकट्ठा हो जाते हैं, उनको हायर कर लिया जाता है और वो इकट्ठा हो जाते हैं किसके लिए, है ना, कि प्रोटेस्ट करने के लिए। तो बोला कि आंदोलनजीवी चला रहे हैं ना कि फार्मर्स चला रहे हैं। और उन्होंने बोला कि जो एक और नया टर्म दिया है कि एफडीआई, तो एक एफडीआई तो हम जानते हैं फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, लेकिन उन्होंने यहाँ पर जो बोला है वो बोला कि फॉरेन डिस्ट्रक्टिव आइडियोलॉजी, है ना, एफडीआई। और किस लिए बोला, टू लैम्पून, लैम्पून का मतलब होता है व्यंग करते हुए उन्होंने बोला था कि फॉरेन डिस्ट्रक्टिव जो आइडियोलॉजी है, जैसे ग्रेटा थनबर्ग हो गई, जो रिहाना हो गई, या फिर मीना हैरिस हो गई, है ना, इन सबको ले लो, ये सब अपने फ़ायदे के लिए सब चीज़ें करते हैं, तो उनके ऊपर उन्होंने कटाक्ष किया है ना, और नई चीज़ें बताई, बोली कि मीन्स फार्मर्स के लिए वो तैयार हैं। और जो प्रत्युत्तर आया है वो वो आया ये कि ये आया है कि empty talk says farmers, farmers का मानना है कि जो ये बातचीत कर रहे हैं ना ये सब खोखली है, इनमें कुछ है नहीं, है ना, ये बोला। लेकिन मीन्स जहाँ तक यही चाहे कि चीज़ें सही हो जाएं जितनी अच्छी है ना उतना ही अच्छा है, क्योंकि फार्मर्स का इसमें नुकसान भी ना हो और हमारी चीज़ें सही हो जाएं। नेक्स्ट जो न्यूज़ हमारी है वो है शशिकला से जुड़ी हुई, शशिकला से जुड़ी हुई जो शशिकला हमारी जो फॉर्मर तमिलनाडु की चीफ मिनिस्टर रही हैं, है ना, जयललिता जी, जो लेट जयललिता जी, उन्हीं की एड थी, हेल्प एडर थी, हेल्प करती थी उनकी, है ना। In Tamil Nadu V K Sasikala gets massive welcome, उनको बहुत उनका लाइफ जो उनकी सज़ा थी वो पूरी होगी तो वापस आई हैं, तो उनको मैसिव welcome मिला है, है ना। और मान लीजिए कितना हो गया, सेवन थर्टी मॉर्निंग में उन्होंने मंडे को, कहने का मतलब सुबह में ये निकली हैं, है ना मोहतरमा, कि सेवन थर्टी पर निकली हैं मंडे को, मैं बता रहा हूँ मंडे को, है ना। और नेक्स्ट डे ट्यूसडे को ही लगभग पहुँची हैं, कितने बजे इन्होंने टाइम, हाँ सेवन थर्टी ए एम को निकली हैं और इनकी जो व्हीकल है एक बजे रात में पहुंची है ट्यूसडे को। मतलब इन, इतना ज़्यादा लोग इनको मानते हैं, है ना, इनका welcome हुआ है। और नेक्स्ट हम न्यूज़ देखते हैं कि नेक्स्ट न्यूज़ में क्या बोला कि वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, है ना, कि कहने मीन्स इम्पोर्टेंट इसलिए हो जाती है क्योंकि ये लेबरर से जुड़ी हुई है। क्या बोला गया, new labour codes to allow four day work week, है ना। ये जो टू अलाउ लिखा है ना, तो यहाँ पर जो है कि new labour codes are codes to allow four day work week, है ना। कहने का मतलब कि एक सप्ताह में चार दिन के लिए काम के लिए प्रावधान करेगा कि जो लेबरर्स हैं, है ना, उनको सहूलियत देने के लिए जो क्या करने के लिए नया जो कोड आ रहा है, और नया कोड क्या आ रहा है कि पूरा जो लिखा हुआ है कि workers through the employees state insurance corporation और लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट सेक्रेटरी जो अपूर्व चंद्र, उन्होंने ये बोला है, है ना, किसके माध्यम में एम्प्लॉयज़ स्टेट इंश्योरेंस कॉरपोरेशन की तरफ से ये सब सारी चीज़ें की जाएंगी। स्पेशली जो पंजाब है और यूपी है, एमपी है, इन यहाँ के ज़्यादा चीज़ें यहाँ पर ये लागू की जाएंगी। तो ये तो हमारी आज की न्यूज़ थी। And now as usual we are going for our editorial session की तरफ चलेंगे और देखेंगे कि आज हमको क्या नया सीखने को मिलेगा। तो जो मीन्स I think एक सभी ने एक्सपेक्ट किया होगा कि आज का एडिटोरियल किस पर रहेगा। तो जो आपदा आई है, ट्रेजेडी हुई है, ट्रेजेडी हुई है, है ना, कहाँ पर, उत्तराखंड में, उसके ऊपर लिया गया है, है ना। और काफ़ी चीज़ें सजेस्ट भी की गई हैं कि सरकार को क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, है ना। जो इन्वायरमेंटलिस्ट हैं उन्होंने भी मीन्स The Hindu का है तो The Hindu ने खुद ही लिखा है, तो उसने क्या सजेस्ट किया कि क्या करना चाहिए, है ना, इसको लेकर के चर्चा विस्तार में की गई। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हम आज हमको ग्रामर से और Vocabulary कितनी सारी सीखने को मिलेगी। तो जैसा आप देख पा रहे हैं ना कि जो आर्टिकल हमारा शुरू हो रहा है, तो क्या बोला गया, हम वहाँ से स्टार्ट करते हैं। बोला गया ट्रबल्ड माउंटेन्स, है ना। तो अगर ग्रामर की बात करें, जो ट्रबल्ड लिखा है एडजेक्टिव है और माउंटेन्स पता ही है नाउन है, तो है ना कि कैसे माउंटेन्स ट्रबल्ड, है ना, कि जहाँ पर परेशानी हुई, समस्या खड़ी हो रही है, उन माउंटेन्स की ये बात कर रहे हैं, है ना। तो उत्तराखंड में जो है उनकी बात कर रहे हैं। तो द उत्तराखंड ग्लेशियर बर्स्ट, है ना, देखो द इन्होंने लगाया कि फिक्स करके बता रहे हैं कि द हम द का जब हम कब इस्तेमाल करते हैं पर्टिकुलर चीज़ को इंडिकेट करने के लिए, विशेष बनाने के लिए, तब हम द का इस्तेमाल करते हैं। तो उन्होंने बोला द उत्तराखंड ग्लेशियर, ग्लेशियर कहाँ का है? अब देखो यहाँ पर जो उत्तराखंड है ना, ये एक तरह से आप एडजेक्टिव का काम कर रहा है पूरा, अगर बोले तो मीन्स नाउन फ्रेज है। द उत्तराखंड ग्लेशियर जो बर्स्ट है शुड, यहाँ से आपका पूरा इतना सब्जेक्ट है, यहाँ से द उत्तराखंड ग्लेशियर बर्स्ट, जो उत्तराखंड ग्लेशियर बर्स्ट हुआ है मतलब जो फटा है ग्लेशियर, शुड प्रॉम्प्ट, है ना, शुड का हम इस्तेमाल सजेशन के सेंस में करते हैं। तो प्रॉम्प्ट, प्रॉम्प्ट का मतलब क्या होता है कि इंस्पायर करना, डन विदाउट डिले, है ना, कि वो काम किया जाना चाहिए या फिर उसको इंस्पायर करना चाहिए। ये जो ग्लेशियर बर्स्ट हुआ है इंस्पायर करे किसको, और रिव्यू, रिव्यू का मतलब होता है समीक्षा, किसकी समीक्षा, of how the Himalayas are treated, है ना, कि किस तरह से। अब देखो हिमालयाज़ के पहले क्या है ना कि जो ये रेंजेस की बात कर रहे हैं, how the Himalayas are treated, की हिमालय जो रेंजेस हैं माउंटेन है ना, उनको कैसे ट्रीट किया जा रहा है, है ना, किया जाता है, उनको उन्होंने बोला कि वहाँ पर कैसी चीज़ें हो रही हैं, कैसी नहीं हो रही हैं, उनकी समीक्षा होनी चाहिए। ये कौन मीन्स किसकी वजह से बोल रहे हैं कि ये जो ग्लेशियर आउट बर्स्ट हुआ है उसकी वजह से फटा है, उसकी वजह से, है ना, ये बोला जा रहा है। और नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट में ये बोला गया है the staggering, staggering का मतलब होता है कि एकदम परेशान कर देने वाला, चौंका देने वाला। कोलैप्स जो ढह गया है, है ना, धराशायी हुआ है, फटा है क्या, a part of glacier, glacier का एक पार्ट कहाँ पर, इन उत्तराखंड, उत्तराखंड के नंदा देवी माउंटेन में, है ना। एंड मतलब पहला काम क्या हुआ कि चौंका देने वाला जो कोलैप्स हुआ है, ढह गया है क्या, ग्लेशियर का पार्ट कहाँ पर, उत्तराखंड के नंदा देवी माउंटेन में, है ना। The ensuing, ensuing का मतलब होता है कोई घटना के बाद होना, तो मतलब पहले ये हो गया, क्या हो गया, फट गया, मीन्स ये जो कोलैप्स हुआ, जो ढह गया, ये एंसुइंग, ये कारण बन रहा है किसका, है ना, फ्लड, ये फ्लड लेकर आ रहा है। That have claimed, जिसने कि क्या किया है, have claimed, ले लिया है, घोषणा कर दी किसकी, मैनी लाइफ्स, है ना, कई सारी इसने ज़िंदगियाँ ले ली है, है ना। Come as a deadly reminder, और किस रूप में हमारे सामने आ रहा है कि डेडली रिमाइंडर के रूप में, कि हमको याद दिला रहा है that this fragile, है ना, फ्रेजिल का मतलब क्या होता है, नाजुक, है ना, मीन्स नाजुक जियोलॉजिकल, जियोलॉजिकल भूवैग, जो आपका क्या बोल सकते हैं, भूवैज्ञानिक, है ना, डायनामिक मतलब गतिशील रीजन, है ना, ये क्षेत्र जो है can never be taken for granted, जिसको हल्के में नहीं लिया जा सकता। कह रहे हैं कि जो नंदा देवी माउंटेन वाला जो ग्लेशियर फटा है, इसकी वजह से बाढ़ आई और इसने कई लोगों की जान ली, और ये रिमाइंडर है हमारे लिए, हमको याद दिला रहा है कि फ्रेजिल जो बहुत ही नाजुक भूवैज्ञानिक जो गतिशीलता है कहाँ, वो can never be taken for granted, उसको हम हल्के में नहीं ले सकते हैं, नहीं लिया जा सकता है, है ना। ये हमारे पहले मीन्स दूसरी स्टेटमेंट में बोला गया। नेक्स्ट है <clears throat> अ सिग्निफिकेंट, एक महत्वपूर्ण स्लाइस ऑफ ग्लेशियर, जो टुकड़ा था ग्लेशियर का, क्या हुआ, dislodged by landslide, sorry landslide, हाँ, लॉज का मतलब क्या होता है, किसी की कोई फाइल वगैरह करते हैं या केस करते हैं तो लॉज किया जाता है, जिसमें हम बंद करते हैं ना। और डिसलॉज का मतलब क्या होता है कि एक तरह से क्या कर देना, विस्थापित कर देना, क्या, डिसलॉज्ड बाय लैंडस्लाइड। और ये जो ग्लेशियर हुआ है, खिसक करके आया है, स्लाइड आया है, स्लाइस आया है, ये टुकड़ा जो आया है किसके द्वारा, लैंडस्लाइड के द्वारा आया है, है ना। और एक किसके, कौन मान रहा है, according to, to some satellites images, किससे पता चला है, कुछ सैटेलाइट इमेजेस हैं उसके माध्यम से पता चला है। प्रोड्यूस्ड, और इसने क्या किया है, प्रोड्यूस्ड, है ना, है ना, क्या किया है, क्रिएट किया है रोरिंग, है ना, बहुत ही मतलब गर्जना करने वाला। टॉरेंट्स का मतलब बहाव, तेज प्रवाह, कहाँ पर, इन ऋषि गंगा, है ना, और Dhauli Ganga rivers in Chamoli district, है ना। चमोली डिस्ट्रिक्ट में जो ऋषि गंगा और धौली गंगा नदियाँ हैं, इनमें बहुत ही ज़्यादा क्या बहाव तेज कर दिया है। और क्या कर दिया, ट्रैपिंग, ये देखो ट्रैपिंग यहाँ पर देखो आईएनजी लगा होता है तो या तो क्या होता है कि कॉन्टिन्यूस टेंस रहता है जो एक्टिव वॉइस में होते हैं तब हम इस्तेमाल करते हैं, या फिर ट्रैपिंग लगा होगा तो दो केस और हो सकते हैं। नॉन फाइनाइट में जाएंगे, कहाँ जाएंगे, नॉन फाइनाइट हमारी जो वर्ब होती है वहाँ अगर जाएंगे, है ना, नॉन फाइनाइट वर्ब में जाएंगे तो नॉन फाइनाइट में हमको दो केसेस मिलते हैं। अगर आईएनजी लगा तो या तो वो एडजेक्टिव करेगा, है ना, तो एडजेक्टिव होगा तो प्रेजेंट पार्टिसिपल होगा, और अगर आईएनजी लगा है, एडजेक्टिव का काम नहीं कर रहा है, नाउन का काम कर रहा है, तो जेरेंट होगा, है ना। तो यहाँ पर जेरेंट का किया गया। तो ट्रैपिंग का मतलब फंसा करके, उनको कैद करके। अनसस्पेक्टिंग, अनसस्पेक्टिंग का मतलब जो अनअवेयर थे कि आगे क्या होने वाला है। देखो वर्कर्स का मतलब क्या हो गया न कि वर्कर्स तो जानते ही काम करने वाले जो, और कैसे अनसस्पेक्टिंग जिनको कुछ भी आशा नहीं थी कि ऐसा कुछ होगा, उनको ट्रैप कर दिया कहाँ, एट टू, है ना, दो जगह पर हाइड्रो, है ना, प्रोजेक्ट साइट, जो हाइड्रो प्रोजेक्ट साइट थे वहाँ पर, और स्कोर्स जो हाइड्रो प्रोजेक्ट्स जो चल रहे थे पानी से रिलेटेड चल रहे थे, है ना। हाइड्रो का मतलब ये भी रूट वर्ड है, हाइड्रो का मतलब जहाँ भी रुपये आता है वहाँ पर वाटर के सेंस में लिया जाता है, है ना। तो उन लोगों को वहाँ पर कैद कर दिया। स्कोर्स ऑफ पीपल, स्कोर्स वैसे होता है कि रोमन में बात करें तो one score is equal to twenty means item, बीस आइटम के बराबर होता है। लेकिन स्कोर्स मतलब कि कई सारे मीन्स स्कोर्स में कई काफ़ी संख्या में लोग क्या है स्टिल मिसिंग, अभी भी क्या है, है ना, स्टिल मिस है ना, कि स्टिल का मतलब देखो अभी भी होता है, ये प्रपोजिशन का काम कर रहा है ना। स्टिल मिसिंग है इन वेव ऑफ वाटर, कहाँ की वाटर की जो लहर है उसमें, है ना। और कहाँ सिल्ट जो गाद होती, जो मिट्टी होती गाढ़ी वाली, वो क्या होती है, और डेब्रिस जो कूड़ा करकट है, दैट स्वैम्प्ड, स्वैम्प्ड का मतलब दलदल जहाँ पर इकट्ठा हो गया, है ना। द रिवर्स, जो रिवर्स में ये सिल्ट और डेब्रिस को इकट्ठा कर दिया, वहाँ से ले जा ले बहा कर ले गई। और क्या फिल्ड टनल्स, और उसने टनल्स को फिल कर दिया इन तपोवन पावर प्रोजेक्ट, है ना। तपोवन जो पावर प्रोजेक्ट था उसके जो टनल्स वगैरह थी वहाँ पर उनको भर गया, सिल्ट वगैरह वहाँ पर भर गई, है ना। तो ये बता रहे हैं कि मीन्स ये इतना वहाँ पर देखने को मिला, प्रॉब्लम क्रिएट हुई। और क्या है, ऑल्दो यद्यपि ये हमारा क्या है कि प्रपोजिशन की तरह हम इस्तेमाल कर सकते हैं और कंजंक्शन की तरह भी इस्तेमाल होता है। ऑल्दो यद्यपि द इमीडिएट रेस्क्यू, है ना, कि तुरंत जो रेस्क्यू राहत कार्य चला गया नियरली 15 पीपल बाय आईटीबीपी, है ना, कि Indian Indo Tibetan Tibetan border police है ना, उसने क्या चलाया कि रेस्क्यू मीन्स राहत कार्य चलाया तुरंत ही पंद्रह लोगों ने। और द आर्मी, आर्मी आर्मी ने भी एंड अदर एजेंसीज और अदर एजेंसीज ने ब्रिंग्स सम चीयर, है ना, इन सभी ने क्या एक थोड़ा सा उत्साह लेकर आया, कोई खुशी हमारे लेकर आया कि कुछ लोग इसमें बच गए, है ना। तो ये यहाँ तक था, हमने देखा। नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट में क्या बोला था, रेस्क्यूअर्स जो रेस्क्यू कर रहे हैं, जो राहत कार्य चला रहे हैं, फेस वो सामना कर रहे हैं, सामना करते हैं किसका, अ चैलेंजिंग चुनौतीपूर्ण इन्वायरमेंट, है ना, जो पर वातावरण है वहाँ का चुनौतीपूर्ण, उसका सामना कर रहे हैं। As they try to locate, जैसा कि वो प्रयास करते हैं लोकेट करने का कि मोर सर्वाइवर्स की जो जिंदा बचे हुए लोग हैं, कि जो जीवित लोग बच जाएँ, है ना, एंड ब्रिंग रिलीफ सप्लाईज, और वो क्या लेकर आ रहे हैं कि जो रिलीफ राहत सप्लाईज लेकर आ रहे हैं, कुछ चीज़ें लेकर आ रहे हैं टू पैरालाइज्ड कम्युनिटीज़, जो कि वहाँ पर फंसी हुई कम्युनिटीज़ हैं उनके लिए, है ना। तो उनको सब सामान वगैरह सब दे रहे हैं कि जैसे वो चीज़ें उनके लिए सही हो सकें, वो ज़िंदा रह सकें, है ना। तो ये हमने देखा। नेक्स्ट देखते हैं दीज इमीडिएट मेजर्स, जो ये उपाय लिए गए हैं, मानदंड लिए गए हैं, दीज है ना, ये इमीडिएट जो तुरंत है ना मेजर्स लिए गए हैं कि आर इम्पोर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण है, अलॉन्ग विद स्पीडी कंपनसेशन। और स्पीडी मतलब तेज़ी से हम क्या करें, तुरंत ही क्या करें, कंपनसेशन मुआवजा दें किसको, टू अफेक्टेड फैमिलीज। देखो यहाँ पर आ गया है ना, ये जो आप यहाँ पर जो ये किया गया अफेक्टेड है, तो जब हम जेरंड सॉरी पार्टिसिपल में जाते हैं तो प्रेजेंट पार्टिसिपल में एन जी लग के किसी के सामने आता है। प्रेजेंट जो पार्टिसिपल होता है उसको हम वर्बल एडजेक्टिव बोलते हैं। तो जिसमें प्रेजेंट पार्टिसिपल में एन जी लगता है, I N G का इस्तेमाल होता है, जैसे मूविंग ट्रेन, तो कैसी ट्रेन, मूविंग, तो यहाँ पर प्रेजेंट पार्टिसिपल है। और अगर अफेक्टेड फैमिलीज़, यहाँ पर प्रभावित फैमिलीज़, तो यहाँ पर ये जो है अफेक्टेड है, वर्ब की थर्ड फॉर्म इस्तेमाल की, जिसको हम बोलते हैं, है ना, आप क्या बोलेंगे, एक तरह से आप बोलेंगे पास्ट पार्टिसिपल है, है ना, तो ये हो गया हमारा पास्ट पार्टिसिपल है फैमिलीज़। तो जो प्रभावित फैमिलीज़ हैं उनको क्या कंपेंसेशन दिया जाए। और साथ में क्या बोला, by the centre, centre, centre क्या करे, बट हाँ sorry, but the centre Uttarakhand government can not ignore, वो इग्नोर नहीं कर सकते कौन, उत्तराखंड सरकार और centre at the larger context, जो इसका बड़े स्तर पर है, बड़े संदर्भ में जो है प्रसंग में, स्टेट्स इंक्रीजिंग फ्रेलिटी की जो राज्य की जो फ्रेलिटी का मतलब आप क्या बोल सकते हो, है ना, कि जो निर्बलता उसकी जो बढ़ रही है, है ना, कमजोरी उसकी है, in in the face of environmental shocks, है ना, कि एनवायरमेंटल झटकों के रूप में जो उसको मिल रहे हैं उनके वो कमज़ोर दिख रही है कि उसको इग्नोर वो नहीं कर सकती, उसको हैंडल करना पड़ेगा, चीज़ों को देखना पड़ेगा, है ना, ये बता रहे हैं। और वंस द क्रूशिबल, वंस एक बार क्रूशिबल का, का मतलब क्या होता है कि संकट की घड़ी जो होती है, एक बार क्या हुआ द क्रूशिबल एनवायरमेंटलिज्म, है ना, एनवायरमेंटलिज्म का मतलब वही जो वातावरणीय जो प्रक्रिया थी, है ना, एपिटोमाइज, एपिटोमाइज्ड का मतलब होता है कि उदाहरण बनाया इन्होंने, सामने हमारे मानदंड प्रस्तुत किए बाय किसके लिए, सुंदरलाल बहुगुणा, है ना, सुंदरलाल बहुगुणा जिन्होंने चिपको आंदोलन चलाया था, है ना, और देवी गौ, गौरा देवी और चिपको मूवमेंट जो है था, इन सभी ने क्या किया है, ये एक हमारे लिए एग्जाम्पल सेट किया था और हमको एक समय संकट की घड़ी में सब हमको याद आए, है ना, ये देखने को मिला। द स्टेट्स डीप गॉर्ज, है ना, कि ये जो गॉर्ज, ये जो कैनियंस और जो गॉर्स हैं ये ज्योग्राफी के टर्म्स हैं, जो गॉर्स होते हैं यहाँ पर डीप वैली के सेंस में लिया जाता है, मतलब कि ये बीच में घाटी हो और दोनों तरफ बड़े-बड़े ऊंचाई वाले बने हो, है ना। और कैनियंस भी होता है एक तरह से, कैनियंस क्या होता है कि कुछ ऐसे मान लो पहाड़ टाइप है, चारों तरफ से घाटियाँ बनी हुई हैं, बीच में पानी ऐसे से है ना, तो ये ज्योग्राफी के टर्म्स यूज़ किए जाते हैं, इसको आप अंडरलाइन करके सर्च कर सकते हैं, हेल्पफुल रहेंगे। तो करिए जो गॉड्स और जो कैनन्स है ना, ये अट्रैक्ट करते have attracted many hydro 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 electric hydro electric projects and dams, है ना। इन्हीं ने क्या किया, क्योंकि ऊंचे होते हैं, यहाँ से इनको पानी की हेल्प से क्या कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी जो पावर वाली बिजली बन, मतलब सॉरी पानी वाली पानी से जो बिजली बनाई जाती है, इन सबको प्रोजेक्ट्स को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करते हैं, है ना। और क्या कर रहे हैं, डैम्स को अट्रैक्ट करते हैं with little concern for earthquake risk. और इनको बहुत ही लिटिल ना के बराबर इनको चिंता होती है किसको लेकर के, अर्थक्वेक रिस्क जो है उसको ध्यान में, कहने का मतलब अर्थक्वेक है ना उसको ध्यान में ही नहीं रखते हैं ये लोग, कह, ये कहना चाह रहे हैं। और बोला गया कि red flags have been raised repeatedly. Red flags हम कब करते हैं भाई, लाल झंडी कब हिलाते हैं, लाल झंडा कब हिलाते हैं, जब खतरा होता है। तो कह रहे हैं कि जो एनवायरमेंटलिस्ट हैं उन्होंने क्या किया है कि रेड फ्लैग्स बहुत बार दिया गया है, have been raised repeatedly, बार बार उठाया गया है, है ना। और यही काम बहुत पहले सुंदरलाल बहुगुणा जोशी इन सभी ने क्या किया था, गौरा देवी ने ये सब किए थे। और बताया कि पर्टिकुलरली विशेष रूप से after the moderate earthquake in 1991, 1991 में जो हल्का आया था अर्थक्वेक आया था किसमें, इन द रीजन, किस क्षेत्र में, where the Tehri dam was built, जहाँ पर टिहरी डैम बनाया गया था वहाँ पर, है ना। तो टिहरी डैम कहाँ है, ये आपके उत्तराखंड में है। एंड 2013 फ्लड्स, बहुत ही जो भयंकर रूप से जो फ्लड आई थी, है ना, फ्लड्स हमको दे, देखने को मिला, पानी आया कहाँ 2013 में, that devastated, जिसने मतलब एक तरह से मतलब कि क्या कहने संकट में डाला, समस्या खड़ा कर दिया, आपदा लेकर आया, सब कुछ एकदम परेशान कर दिया था केदारनाथ को, है ना। पॉइंटिंग टू, किसकी तरफ पॉइंट पॉइंट करते हुए, है ना, देखो फिर जेरंड का इस्तेमाल किया, pointing to the threat from, किस खतरे की तरफ घंटे, किस खतरे की घंटी की तरफ संकेत करते हुए, ठीक है। सिस्मिसिटी, सिस्मिसिटी, सिस्मिटिसिटी, सिस्मिसिटी का मतलब भूकंप से जुड़ा हुआ, तो भूकंप रूपी जो भूकंप मापी जो था, है ना, उससे जुड़ा हुआ जो अलर्ट हमको, रिस्क हमको दिखाया। डैम इंड्यूस्ड माइक्रोसिस्मिक सिस्मिसिटी, है ना, कि जो डैम की वजह से जो माइक्रोसिस्मिसिटी दिखाई दी, लैंडस्लाइड्स की वजह से, and floods from variety of causes, कई तरह से जो फ्लड आती है उनकी वजह से, इंक्लूडिंग अनस्टेबल ग्लेशियल लेक्स, जो ग्लेशियल लेक्स हैं, है ना, अनस्टेबल जो अस्थिर हैं उनकी वजह से, और क्लाइमेट चेंज की वजह से, मतलब कई सारी समस्याओं की जो ऊपर जो मेंशन की गई इनकी वजह से जो हमको रिस्क देखने को मिला, भूकंप देखने को मिला, है ना, तो यहाँ पर हमको ध्यान देने की ज़रूरत है, नहीं तो प्रॉब्लम हमारे लिए क्रिएट हो सकती है, हमको देखना पड़ेगा, ये कहना चाह रहे हैं, है ना। नेक्स्ट है कि India is heavily invested in dam development, है ना, India is heavily invested, India ने क्या है कि इज़ हैवली इन्वेस्टेड किसमें बहुत ज़्यादा इच्छुक है और इन्वेस्ट करने को है इन डैम डेवलपमेंट, जो डैम डेवलपमेंट करना चाहता है, and growth of hydro power, hydro power की वजह से हाइड्रो पावर को उत्पन्न करना चाहता है, लार्जली विशेष रूप से कहाँ पर, ज़्यादातर हिमालयन रीजन में, है ना, specially to cut carbon emission, है ना, कि कार्बन एमिशन ना हो, जैसे कोयला वगैरह का इस्तेमाल करते हैं तो क्या होता है, कार्बन एमिशन होता है, उसकी वजह से प्रदूषण फैलता है, तो इस वजह से क्या कर रहे हैं कि हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी उत्पन्न की जाए, इसकी वजह से हिमालय रीजन सूट करता है। इस वजह से क्योंकि ऊंची नीची जगह होती है जहाँ पर ऊंचे पे पानी होता है, नीचे रिजर्वायर वगैरह बनाया जा सकता है जहाँ पर पानी इकट्ठा किया जा सकता है, है ना, ऊपर से पानी नीचे की तरफ गिराया जा सकता है। तो इस वजह से डैम वगैरह बना के हम क्या कर सकते हैं, पानी इकट्ठा कर सकते हैं, है ना। तो ये ये सब कार्बन एमिशन को रोकने के लिए किया जा रहा है। बाय वन एस्टिमेट, अगर एक अनुमान को माने, if the national plan to construct dams in 28 rivers river valleys in the hills is realise in few decades. कह रहे हैं कि एक बाय वन एस्टिमेट, एक अनुमान के हिसाब से, इफ द नेशनल प्लान, कि जो नेशनल प्लान है जो हमारा है टू कंस्ट्रक्ट बनाने का क्या, डैम्स, डैम बनाने का इन 28 रिवर वैलीज, ट्वेंटी अट्ठारह रिवर वैलीज में, in the hills, hill side में इस रियलाइज्ड, अगर वो बन जाता है, रियलाइज कर लिया जाता है, रियलाइज का मतलब यहाँ पर कि वो कार्यान्वित हो जाता है, है ना। देखो रियलाइज का मतलब महसूस करना होता है, लेकिन यहाँ पर महसूस करने के सेंस में नहीं, वहाँ वो बना दिए जाते हैं, उनको रूप दे दिया जाता है, रियलाइज कर दिया जाता है इन फ्यू डेकेड्स, है ना, कुछ दशकों में। तो होगा क्या, the Indian Himalayas will have one dam for every thirty two kilometre. कह रहे हैं कि तो जो इंडियन हिमालय होगा ना, उसमें क्या कि हर एक 32 किलोमीटर पर एक डैम हमको मिलेगा। अमंग वर्ल्ड्स हाईएस्ट डेंसिटी, कि दुनिया की सबसे ज़्यादा मीन्स घनत्व में देखने को हमको ये मिलेगा। ये कह, कहना चाह रहे हैं कि इतना पास पास में वहाँ पर बनाए जाएंगे। येट फिर भी रिसर्चर्स से रिसर्चर्स क्या कहते हैं, this can be miscalculation for reasons, है ना, कि रिसर्चर्स का ये मानना है कि कि may be miscalculation for reasons including potential earthquake impacts. कह रहे हैं कि फिर अगर ये बनाए जा रहे हैं तो ना एक तरह से मिसकैलकुलेट किए गए हैं, क्यों? क्योंकि इसकी वजह से क्या अर्थक्वेक आ सकता है, इम्पैक्ट देने को मिल सकता है, मानसूनल, ठीक है, अबेरेशंस, अबेरेशंस का मतलब क्या होता है कि जो एक तरह से जो उन्मूलन हो सकता है, है ना, ख़त्म हो सकता है, और क्या बोल सकते हैं दैट कुड रिपीट, जो कि रिपीट कर सकता है क्या, केदार, मतलब कि मानसूनल अबेरेशंस का मतलब उन्मूलन, बहुत ज़्यादा बारिश हो गई या बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फ्लड आ गया तो इसकी वजह से क्या होगा, रिपीट हो सकता है केदारनाथ लाइक फ्लड, केदारनाथ की तरह फ्लड आ सकती है। सीवियर, बहुत ही खतरनाक बायोडाइवर्सिटी जो लॉस होगा, है ना, बुरी तरह से, जो बायोडाइवर्सिटी का मतलब जैव विविधता में, बायो का मतलब लाइफ होता है और डाइवर्सिटी का मतलब विविधता, जो बायोडाइवर्सिटी है, जो जीव जंतु हैं, पेड़ पौधे हैं, उनका लॉस हो सकता है। इंपॉर्टेंटली, महत्वपूर्ण रूप से क्या, एक्सट्रीम डेंजर टू, है ना, कम्युनिटीज़ डाउन स्ट्रीम, जो नीचे कम्युनिटीज़ वगैरह रहती हैं, जो मीन संप्रदाय वगैरह रहते हैं, उनके लिए खतरा क्रिएट होगा। भाई कुछ भी आएगा तो उनको झेलना पड़ेगा ना, आप तो बना के चले जाओगे, है ना, फिर उनका क्या होगा, उनके लिए प्रॉब्लम क्रिएट होंगी, है ना। There is also some evidence, यहाँ पर कुछ हमको और भी इस बात के साक्ष्य मिलते हैं, किस बात के साक्ष्य मिलते हैं, एविडेंस that Evidence that the life of dams is often exaggerated. उनकी जो लाइफ है डैम्स की वो हमेशा बढ़ा चढ़ा करके बताई जाती है। सिल्टेशन, सिल्टेशन का मतलब जो गाद जमा हो जाती है, जो मिट्टी जमा हो जाती है, विच रिड्यूसेस, जो कि घटा देती है क्या इट, है ना, इसकी जो लाइफ को घटा देती है। इज़ ग्रॉसली अंडर एस्टिमेटेड, हम उसको, ठीक है, क्या करते हैं कि उसके महत्व को कम समझते हैं, उसको कम अनुमानित करते हैं, है ना। In Bhakra dam in Himachal Pradesh, Bhakra देखो भाखड़ा डैम कहाँ है, हिमाचल प्रदेश में, है ना, भाखड़ा नांगल जो है वो, है ना। और फॉर इंस्टेंस एग्जाम्पल के लिए siltation was higher by one hundred forty one hundred forty percent than calculated, जितना कैलकुलेट किया गया था उसके 140% ज़्यादा था, है ना। मतलब सिल्टेशन वहाँ पर मिट्टी ज़्यादा, बहुत ज़्यादा, जो गाद होती है वो इकट्ठा हो जाती है। The need is to rigorously study the impact of policy on Himalayas and confine hydro projects to those with the least impact. कह रहे हैं कि द नीड, हमको ज़रूरत है टू रिगरसली, बहुत ही कठोरता से हम स्टडी करें इम्पैक्ट ऑफ पॉलिसी, जो नीतियों का म-, प्रभाव क्या रहेगा हिमालयाज़ के ऊपर, और कन्फाइन करें हाइड्रो, हाइड्रो प्रोजेक्ट्स, हम उनको बंद कर दें, एक सीमित करें हमारे जो प्रोजेक्ट्स हैं उनको, है ना, बंद ना करके सीमित करें, विद लीस्ट इम्पैक्ट, उनका कम प्रभाव पड़े, है ना। एंड वाइल रिलाइंग ऑन, किसके ऊपर रिलाई करें हम, more on low impact run of the river power projects, हम पावर जो रिवर वाले संबंधित पावर प्रोजेक्ट्स हैं उनके ऊपर हम कम रिलाई करें, कम भरोसा करें, कम उनके ऊपर डिपेंड हों। And that need no destructive large dams, है ना, जहाँ की हमको ज़रूरत नहीं है बड़े बड़े डैम्स बनाने की, जो डिस्ट्रक्टिव डैम्स हैं उनको, है ना। एंड रिजर्वर्स, जहाँ पर पानी इकट्ठा होता है, पहले देखो डैम बनाया जाता है तो ऊपर से पहले पानी इकट्ठा करने के लिए रिजर्वायर बनाया जाता है, वहाँ से फिर पानी नीचे गिराया जाता है, है ना जी। तो इन सब में हमको ज-, हल्का वाला बनाने की ज़रूरत है। अनलाइक द, अनलाइक, लाइक का मतलब की तरह, अनलाइक का मतलब की तरह बिल्कुल नहीं, है ना, मतलब कि नीति आयोग जैसा माना है उस तरह नहीं माना जाए, है ना। नीति आयोग क्या माना है कि, uh, seems to think of environmental accounting, है ना, कि वो जो जिस तरह वो मानता है अगर हम उस तरह से ना देखें, this would be a sound approach. तो एक हमारे लिए क्या होगी, एक साउंड, एक क्लियर साफ साफ अप्रोच होगी, बेहतर तरीका होगा कि हम कम लो पावर वाले बनाएं, कम इम्पैक्ट वाले बनाएं, जिससे कि नुकसान हमको ज़्यादा ना हो, है ना। तो ये हमारा था आज का एडिटोरियल। तो कहने का मतलब है पूरा हमको जो देखने को मिला है वो किसके ऊपर लिया गया है कि जो हमारा एनवायरमेंटल है उसके ऊपर, कि दो, जो 2013 और जो 1991 में अर्थक्वेक आया था उसके ऊपर, और जो प्रॉब्लम क्रिएट हुई वो दोबारा ना हो, है ना। तो और इसमें कई सारे आपको नाम भी देखने को मिलेंगे, जैसे सुंदरलाल बहुगुणा और मीन्स जो और भी हमको कई सारे नाम जैसे मेंशन हुए, जियोग्राफी के टर्म्स यूज़ किए गए, और कुछ हमने ग्रामर्स वगैरह के भी चीज़ें देखी, वर्ड वोकैब भी हमने देखा। तो ये सारी चीज़ें हम सीखते हैं जो बिगिनर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। हाँ मीन्स और तो चलिए आज यहीं ख़त्म करते हैं और मिलते हैं कल, है ना, नई मीन्स सेशन के साथ। So thank you for listening, है ना, and means thank you, and if you like the session do means like, and अगर आप नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, है ना, ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे, है ना। So thank you.